नमस्कार दर्शकों, आज के इस विशेष अंक में आप सभी का हम बहुत बहुत स्वागत करते हैं। दर्शकों, पूरा भारत वन महोत्सव मना रहा है, लोगों को वनों की उपयोगिता के विषय में जागरूक कर रहा है, क्योंकि वृक्ष है तो वर्षा है, वृक्ष है तो भोजन है, वृक्ष है तो हरा भरा वातावरण है। हम वृक्षों के बिना अपने जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते। आज के कार्यक्रम में हम वृक्षों की महत्वता और वन महोत्सव के विषय पर आपसे बातचीत करेंगे, चर्चा करेंगे। इस चर्चा पर भाग लेने के लिए हमारे साथ है IFC DCF working plan silviculture Shri Birendra Chaudhary. Shri Birendra Chaudhary, आपका हमारे कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
हाँ, नमस्कार। हाँ नमस्कार मैडम, नमस्कार।
जी, तो हमारा भारत और हमारा जो द्वीप है वन महोत्सव मना रहा है, तो आज हम वृक्षों की जो उपयोगिता है उस बारे में आपसे जानेंगे। वन महोत्सव के संदर्भ में जो भी एक्टिविटीज़ हो रहे हैं वन विभाग की ओर से, इस विषय पर आपसे हम जानना चाहेंगे। तो सबसे पहले आप हमें ये बताएं कि जो वन है ये हमारे जीवन में क्या महत्व रखते हैं।
जैसा कि आपने कहा वृक्ष है तो जीवन है, तो मैं इस इस पे ये कहना चाहूँगा कि वृक्ष जो है हमारे जीवन का आधार है। हमारे जीवन ही नहीं, हमारे जो वाइल्ड एनिमल है उसके जीवन का भी आधार है। वृक्षों से हमें फूड, फ्यूल, फॉडर, फर्नीचर एवं रॉ मटेरियल फॉर इंडस्ट्रीज मिलते हैं। इससे हमें ऑक्सीजन मिलता है और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है हम वातावरण में उसको एब्जॉर्ब कर लेता है। दूसरी चीज़ हम इससे जो है क्लीन एयर मिलता है, है ना, और ये एयर क्लीनर का भी काम करता है। दूसरी चीज़ इसमें जो हमारा हैबिटेट फॉर वाइल्ड लाइफ है वृक्ष, क्योंकि जब वृक्ष नहीं होगा तो हमारे वाइल्ड लाइफ कहाँ जाएंगे, तो फिर उनके लिए प्रॉब्लम्स हो जाएगी। तो इसीलिए पेड़ लगाना बहुत ज़रूरी है। दूसरी चीज़ हम हमारा जो ये मॉडर्न लाइफ है, इस मॉडर्न लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, तो हरियाली देख करके हम रिफ्रेश होते हैं, तो उसके लिए भी वृक्ष ज़रूरी है। और साथ ही साथ हमारा वृक्ष जो है सॉइल इरोजन को भी कम करता है। तो हमारे जीवन में वृक्षों का बहुत महत्व है मैडम, और इसलिए वृक्ष लगाना बहुत ज़रूरी है।
जी जी, तो Virendra जी, हम प्रतिवर्ष जो है वन महोत्सव हम मनाते हैं, इसे मनाने का उद्देश्य क्या है?
Thank you.
इसे बनाने का मुख्य उद्देश्य ये है कि जैसे हमें वन महोत्सव के माध्यम से लोगों में जन जागृति पैदा करना, लोगों में लोगों में पेड़ के प्रति उनका इंटरेस्ट जगाना। जैसे हमारे भावी पीढ़ी है, ये बच्चे हैं, तो बच्चों में भी जन जागृति पैदा करना, पेड़ ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगे, वृक्ष है तो जीवन है, है ना, बिना वृक्ष के हमारा जीवन जो है सार्थक नहीं है। तो हम ये कहना चाहेंगे कि इस टेरिटरी में जो हमारा वन महोत्सव है उसको कवर को बढ़ाता है, पेड़ पेड़ पौधे लगाते हैं तो, और उससे हम हम जो है इस वन महोत्सव के माध्यम से लोगों में अवेयरनेस पैदा करते हैं। और फिर हम ये कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगे और सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब होता है कि विकास भी हो और हमारा प्रदेश जो है वो इको फ्रेंडली रहे, यहाँ पे जो यहाँ की जो वातावरण है वो स्वच्छ रहे और उस प्रदूषण रहित रहे। तो उसके लिए जैसे हम लोग कोशिश करते हैं मैडम कि ये जो वन महोत्सव के माध्यम से ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगे और हमारा जो है टारगेट है अंडमान निकोबार द्वीप समूह का वो, वो अचीव हो और 100 परसेंट जो है इसमें हमारा ट्री कवर और हमारी ग्रीनरी जो है वो हम उसको बढ़ाते रहें टेरिटरी में।
जी।
जैसा कि आप जानते हैं कि अंडमान निकोबार आइलैंड है, वहाँ पे 86 परसेंट फॉरेस्ट है। पूरे भारतवर्ष में आप देखेंगे कि एक सप्ताह वन महोत्सव मनाया जाता है, लेकिन अंडमान निकोबार आइलैंड ऐसा जगह है जहाँ पे पूरे महीने हम वन महोत्सव मनाते हैं।
वन महोत्सव मनाते हैं।
तो ये बहुत बड़ी बहुत बड़ी बात है। और इस पे हम ये आपको इस मौके पे बताना चाहेंगे कि इसमें हमारे जो मुख्य सचिव महोदय हैं या हमारे जो द्वीप के ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं या हमारे जो प्रधान मुख्य वन संरक्षक हैं, उनका बहुत बड़ा योगदान है।
जी।
क्योंकि उनके मार्गदर्शन में ही इस टेरिटरी में हम पूरे महीने वन महोत्सव मनाते हैं।
जी। तो वीरेंद्र जी, अब हमारे द्वीपों में वन महोत्सव चल रहा है, पूरा महीना हम जो वन महोत्सव मनाते हैं, तो किस तरह की गतिविधियां चल रही हैं, किस तरह के जो प्रोग्राम्स वन विभाग द्वारा चलाए जा रहे हैं?
हाँ मैडम, जैसे वन महोत्सव का प्रोग्राम जो है हमारा ये एक जुलाई से स्टार्ट हो गया है, अभी थर्टी फर्स्ट जुलाई तक मनाया जाएगा वन महोत्सव।
जी।
तो वन महोत्सव में हम तरह तरह के प्रोग्राम कर रहे हैं, जैसे स्कूलों में भी हम ड्राइंग, पेंटिंग कंपटीशंस, ऐसे कंपटीशंस रख रहे हैं पेड़ पौधे की उपयोगिता पे, और उनको first prize, second prize, third prize इस तरह से उनको दिया जाता है। साथ ही साथ हम स्टेट लेवल के भी फंक्शन करते हैं अंडमान निकोबार आइलैंड में। इसी संदर्भ में मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी-अभी हमने boys senior secondary school middle point में एक स्टेट लेवल का फंक्शन किया था।
उसमें हमारे बहुत सारे सीनियर अधिकारी आए थे। साथ ही साथ जो एजुकेशन डिपार्टमेंट के पदाधिकारी हैं, जैसे डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर हैं, डिप्टी डायरेक्टर हैं और बहुत सारे स्कूल्स के प्रिंसिपल्स उसमें भाग लिए थे। और वहाँ पे स्कूल में जो बच्चे हैं, करीब 600 से अधिक बच्चे हैं, ट्वेल्व क्लास तक है। और वहाँ वहाँ पे ग्राउंड भी था, तो वहाँ पे हम लोगों ने 45 पेड़ लगाए।
जी।
उसमें बहुत सारे पौधे थे, फ्रूट बेयरिंग स्पीसीज थे, साथ ही साथ रिलीजियस पौधे भी हमने लगाया, जैसे सीता अशोक है और रुद्राक्ष के पौधे भी और आंवला है।
जी।
तो ये सारे रिलीजियस पौधे हैं, उसको भी वहाँ पे लगाया गया। फ्रूट बेयरिंग स्पीसीज के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा कि पिछले साल हमारे जो माननीय मुख्य सचिव महोदय ने 16 लाख का टारगेट दिया था वन विभाग को पौधे उगाने के लिए।
जी।
तो पिछले साल का पौधा भी इस साल हमारे पास स्टॉक में है, पूरी तरह से हम वितरित नहीं कर पाए थे।
जी।
तो एक साल दो साल ओल्ड सीडलिंग है हमारे बीच, तो वो भी वो भी हम अभी वितरित कर रहे हैं। और जहाँ कहीं से भी डिमांड आता है तो हम उनको उपलब्ध कराते हैं और उपलब्ध करा करके फिर उनको यदि हमारी सहायता होती है, हमारे यहाँ विभाग में रेगुलर मजदूर भी हैं, तो उनके माध्यम से उनके पास यदि मैन पावर की कमी होती है तो वो भी हम उनको भेज करके फिर डिगिंग करा देते हैं और उनको वन महोत्सव मनाने में हम सहयोग करते हैं। जैसे अलग अलग विभागों में भी वन महोत्सव का त्यौहार मनाया जा रहा है, तो उन उनके तरफ से भी हमारे पास डिमांड आता है, तो हम उनको पौधे उपलब्ध कराते हैं।
जी। जी।
और जो भी उनकी डिमांड रहती है, फ्रूट बेयरिंग चाहिए या उनको रिलीजियस पौधे चाहिए या फॉरेस्ट्री स्पीसीज चाहिए, हमारे सभी जगह पूरे अंडमान निकोबार में बहुत सारे डिवीजन्स हैं, बहुत सारे डी एफ ओज काम कर रहे हैं और उनके लेवल से भी वन महोत्सव मनाया जा रहा है। तो वहाँ भी जैसे हमारे जनप्रतिनिधि हैं तो वो भी ये पौधे का डिमांड करते हैं, तो फिर उनको भी तुरंत हम उपलब्ध कराते हैं। साथ ही साथ वो कहीं यदि वन महोत्सव मनाना चाहते हैं और वो जगह जगह उनके पास अवेलेबल रहता है, तो हम अपने आदमी को भेज करके वहाँ पे वन महोत्सव मनाने के लिए हम लेबर को उनको वहाँ पे पीट डिगिंग करने के लिए भेजते हैं। साथ ही साथ पौधे भी देते हैं। यदि उनको ट्रांसपोर्ट की प्रॉब्लम रहती है तो हम उनको ट्रक भी प्रोवाइड करते हैं, ट्रक से उन उन तक पौधे भी हम वहाँ तक पहुँचा देते हैं।
जी। जी।
और जहाँ कहीं ज़रूरत पड़ती है तो मैं भी वहाँ पे उनके साथ जाता हूँ और उसमें पार्टिसिपेट करता हूँ, ताकि हमारे इस टेरिटरी में ग्रीनरी और जो ट्री कवर है वो बढ़ बढ़ता जाए।
जी। जी, अगर हम रुचि रखें तो आपका पूरा सहयोग रहेगा वन विभाग का। जी, तो वीरेंद्र जी, इस साल के थीम के बारे में आपसे जानना चाहेंगे।
हंड्रेड परसेंट।
इस साल का थीम हमारे जो माननीय प्रधानमंत्री हैं श्री नरेंद्र मोदी जी ने दिया है और बहुत ही अच्छा थीम दिया है, एक पेड़ माँ के नाम उन्होंने थीम दिया है, जैसे hashtag plant for mother campaign English में बोलते हैं, तो उन्होंने इस बार थीम दिया है।
जी। ji.
इसका मतलब ये हुआ कि एक पेड़ माँ के नाम, मतलब कि एक एक पेड़ धरती माँ के नाम, मतलब कि हम हमें धरती माता को हरा भरा रखना है।
जी।
जब हम धरती माता को हरा भरा रखेंगे तो हमें खुशहाली आएगी और उससे हमें अनाज, फल, सब्जी सब्जी मिलेंगे, तब हम हमें खुशहाली रहेगी।
जी। हर साल भारत सरकार द्वारा जो वृक्षों की संख्या बढ़ाने के लिए एक टारगेट फिक्स किया जाता है, तो इस साल क्या टारगेट है और हमारे द्वीपों में इस टारगेट को अचीव करने के लिए किस तरह की तैयारियां हैं, क्या कुछ आप लोग कर रहे हैं?
हर साल टारगेट हमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से मिलता है, तो इस साल भी हमें इक्कीस लाख चौदह हज़ार का टारगेट मिला है प्लांटेशन करने के लिए अंडमान निकोबार आइलैंड में।
जी।
तो हमारे जो प्रधान मुख्य वन संरक्षक हैं उन्होंने ये टारगेट सारे डिवीजनों में डिस्ट्रीब्यूट कर दिए हैं। उस पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे हमारा दिगलीपुर फॉरेस्ट डिवीज़न है, वहाँ पे दो लाख तीन हज़ार का टारगेट दिया गया है।
जी।
मायाबंदर है, वहाँ पे चार लाख बिरासी हज़ार का टारगेट दिया गया है। आपके मिडिल अंडमान है, वहाँ पे तीन लाख सत्तर हज़ार का टारगेट दिया गया है। बारह टांग है, वहाँ पे चार लाख तैंतीस हज़ार का टारगेट दिया गया है। साउथ अंडमान फॉरेस्ट डिवीज़न है, वहाँ पे तीन लाख अंठावन हज़ार का टारगेट दिया गया है। लिटिल अंडमान फॉरेस्ट डिवीज़न है, वहाँ पे सैंतीस हज़ार का टारगेट दिया गया है। स्वराज द्वीप है मैडम, वहाँ पे सत्ताईस हज़ार का टारगेट दिया गया है।
जी।
जिस हिसाब से एरिया है उनके पास उपलब्ध, उस हिसाब से उनको टारगेट दिया गया है। जैसे निकोबार फॉरेस्ट डिवीज़न है तो वहाँ पे फोर्टी सिक्स थाउजेंड का टारगेट दिया गया है।
जी।
और हमारा जो सिल्वीकल्चर डिवीज़न है और F E P D social forestry division है, उनको एक लाख पच्चीस हज़ार का टारगेट दिया गया है।
जी।
और जो वाइल्ड लाइफ डिवीज़न है उनको बत्तीस हज़ार का टारगेट दिया गया है। कुल मिलाकर के इक्कीस लाख चौदह हज़ार आठ सौ का टारगेट भारत सरकार ने दिया है।
जी।
और उस उसके लिए हम लोग प्रयासरत हैं कि हम हंड्रेड परसेंट टारगेट अचीव अचीव करेंगे।
जी।
अभी तक हमने पाँच लाख सात हज़ार प्लांटेशन पूरे अंडमान में कर चुके हैं। और ये टारगेट मैडम आपको बताना चाहेंगे कि ये टारगेट सिर्फ हम वन महोत्सव में ही पूरा नहीं करते, ये टारगेट हमारा पूरे रेनी सीजन में चलता रहता है और पूरे पूरे साल का हम इसको इक्कीस लाख चौदह हज़ार टारगेट हम ये साल अचीव कर लेंगे हंड्रेड परसेंट।
जी।
जैसे पिछले साल भी हंड्रेड परसेंट अचीव किया था, उसी तरह इस साल भी हंड्रेड परसेंट हम टारगेट अचीव कर लेंगे।
जी। जी। तो वीरेंद्र जी, जुलाई के महीने में हम वन महोत्सव मनाते हैं और साथ ही हम मैंग्रोव दिवस भी मनाते हैं, जो हमारे द्वीपों में चारों तरफ मैंग्रोव फैला हुआ है। तो मैंग्रोव्स की जो उपयोगिता है इस बारे में आपसे हम जानना चाहेंगे।
हाँ, जैसा कि आप सभी को मालूम है, 26 जुलाई को मैंग्रोव्स दिवस के रूप में हम लोग मनाते हैं।
जी।
तो मैंग्रोव्स के बारे में भी आपको बताना चाहेंगे। जैसे सुनामी आया था तो सुनामी के समय में मैंग्रोव्स हमारे जो समुद्र के किनारे हैं वो डटे थे और उससे हमें काफ़ी जान माल की क्षति से उन्होंने बचाया था। तो मैंग्रोव्स का हमारे जीवन में बहुत महत्व है और मैंग्रोव्स का हम लोग जैसे जो स्पीसीज है उसकी भी हम सीडलिंग रेज करते हैं नर्सरीज में और वो हम वो भी यदि कोई लगाना चाहता है तो भी हम उनको भी डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। साथ ही साथ मैंग्रोव्स के भी हमारे जितने सारे डिवीजन्स हैं उनको टारगेट दिया गया है वो नर्सरी रेज करने के लिए और हर साल मैंग्रोव्स का भी हम प्लांटेशन करते हैं। मैंग्रोव्स से हमें सॉइल इरोजन से बचाता है, साथ साथ जो बहुत ज़्यादा ये लहर आता है समुद्र में, कभी-कभी बहुत ज़्यादा साइक्लोन आता है अंडमान निकोबार आइलैंड में, तो उस साइक्लोन से रक्षा के लिए मैंग्रोव्स बहुत ज़रूरी है। चूँकि जो हमारे सी बैंक है वहाँ पे जो पहला प्लांटेशन है वो मैंग्रोव्स का ही प्लांटेशन है और मैंग्रोव्स के प्लांटेशन से ही हमारी रक्षा होती है। वो हमें एक प्रहरी के रूप में मैंग्रोव्स जो है वो समुद्र के किनारे खड़ा है, तो उसका बहुत बड़ा महत्व है हमारे जीवन में।
जी।
वो भी जैसे हमारे पौधे स्वच्छ हवा और पॉल्यूशन से हमें बचाते हैं, पॉल्यूशन रहित करते हैं और शुद्ध वातावरण देते हैं, उस तरह मैंग्रोव्स का भी बहुत बड़ा रोल है मैडम।
जी। जी।
और यहाँ तो कोस्टल एरिया बहुत ही ज़्यादा है, पूरे अंडमान में कोस्टल एरिया बहुत है और कहीं-कहीं हमारे मैंग्रोव्स जो है डैमेज हो गए थे ये सुनामी में या बीच-बीच में साइक्लोन आते रहते हैं उसमें, तो हमारी कोशिश रहती है हर साल की हम उस उसकी भरपाई कर लें और उस इसी के लिए हम नर्सरी में भी मैंग्रोव्स के सीडलिंग रेज करते हैं और सभी डिवीजन्स में सारे डी एफ ओज़ को टारगेट देते हैं और प्लांटेशन करते हैं हर साल मैडम।
जी। तो वीरेंद्र जी, आजकल लोग क्या है इको फ्रेंडली हट्स बना रहे हैं, नेचर से जुड़ने की कोशिश कर रहे हैं और हम एक बायो फेंसिंग इस बारे में भी हम सुनते हैं, तो बायो फेंसिंग क्या है, इस पर आप क्या विचार रखते हैं, हमें बताएं।
बायो फेंसिंग का मतलब होता है मैडम वेजिटेटिव फेंसिंग।
जी।
अब ये ऐसे जैसे हमारे पीडब्ल्यूडी है या हमारा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है, बहुत सारे कंस्ट्रक्शन का काम पीडब्ल्यूडी से या फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से होता है। तो इस बार हमारे परम आदरणीय श्री केशव चंद्र जी जो मुख्य सचिव हैं हमारे, तो उनके जो है बहुत अच्छा अप्रोच है। उन्होंने बायो बायो फेंसिंग का प्रस्ताव रखा हम लोगों के डिपार्टमेंट के सामने और उन्होंने हमें ये निर्देश दिया है कि आप जो है बायो फेंसिंग इस बार जो भी डिपार्टमेंट में बिल्डिंग बनेंगे और उन उनमें कंक्रीट जो फेंसिंग नहीं करना, बाउंड्री वॉल नहीं करना है, हमें वेजिटेटिव फेंसिंग करनी है। जैसे पीडब्ल्यूडी भी जितना सारा बिल्डिंग बनाएंगे तो उसको भी उनका निर्देश है कि बायो फेंसिंग ही करना है। तो उसके लिए हमें भी टारगेट दिया गया है और सारे डिविजन्स को टारगेट दिया गया है कि बायो फेंसिंग के लिए जो भी पौधे हैं उसके लिए हम लोग फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने एक मॉडल तैयार किया है।
जी।
उस मॉडल में यह है कि सबसे पहले हम बम्बू का प्लांटेशन करेंगे, उसके बाद दो तीन रो हम जैसे मेहंदी है, जेट्रोफा है, आपके कियोकार्पस है, तो इस तरह के ये ये बगुन बेलिया है, तो इनके पेड़ लगाएंगे, दो तीन रो लगाएंगे। और फेंसिंग ऐसी होनी चाहिए जिसमें जैसे डोमेस्टिक एनिमल है या वाइल्ड एनिमल है उससे प्रवेश ना कर सके।
जी।
तो हमारे जो मुख्य सचिव महोदय हैं उनका ये कहना था कि ऐसा ना हो कि फेंसिंग जो है, इसलिए हम वो वहाँ पे नज़दीक नज़दीक पेड़ लगाएंगे। लगा करके इस बार अभी हम लोग सीडलिंग रेज कर रहे हैं नर्सरी में, हमें भी दस लाख का फंड मिला है, तो हमने भी एस्टिमेट बना करके अभी कम्पिटेंट अथॉरिटी के पास सबमिट कर दिया है और अप्रूवल आते ही हम अभी सीडलिंग जो है वो नर्सरी में, नया शहर नर्सरी में अभी उसका साइट सिलेक्शन किया है और वो बायो फेंसिंग के लिए जो सीडलिंग्स हैं वो हम अभी रेज कर लेंगे।
जी।
और जो भी कंस्ट्रक्शन होगा, इवन यदि पीडब्ल्यूडी को भी ज़रूरत पड़ेगी उनको सीडलिंग की, फेंसिंग करने के लिए, बायो फेंसिंग करने के लिए, हम उनको फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से उपलब्ध कराएंगे। साथ साथ हमारी जो भी बिल्डिंग्स आएगी हम उन उसमें भी वेजिटेटिव फेंसिंग, बायो फेंसिंग ही करेंगे।
जी। तो वीरेंद्र जी, जो वृक्षों से क्या है वातावरण हरा भरा रहता है और वातावरण को स्वच्छ रखने के लिए जो कूड़ा कचरा जो होता है उसे भी सही तरह से डिस्पोज करना बहुत ज़रूरी है। आपसे ये जानना चाहेंगे कि इस कचरे को सही तरह से डिस्पोज करना कितना ज़रूरी है?
कूड़े कचरे से मैं ये कहना चाहूँगा कि ये सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट में आता है मैडम। कूड़े कचरे से एयर पोल्यूशन और वाटर पोल्यूशन फैलता है, तो हमारी कोशिश होनी चाहिए कि कूड़े कचरे का जो डिस्पोजल है वो सही तरीके से हो। तो इसके लिए हम ये आपको बताना चाहेंगे कि ये सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट में आता है, तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट ये ट्रीटमेंट प्लांट होता है। अंडमान निकोबार में भी ये सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट प्लांट होना चाहिए यदि नहीं है तो। तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट प्लान के माध्यम से हम सॉलिड वेस्ट जो है, जैसे गीला कचरा है या सूखा कचरा है, तो उसको हम अलग अलग सेग्रीगेट कर करके, जैसे हमारे म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है वो कलेक्शन करते हैं और उनके माध्यम से इसका डिस्पोजल होता है। तो उससे उसमें एयर पोल्यूशन और वाटर पोल्यूशन यदि हम सही तरीके से उसका प्रबंधन नहीं करेंगे तो हम हमें एयर पोल्यूशन और वाटर पोल्यूशन फेस करना पड़ेगा। और एयर पोल्यूशन के बारे में मैं बताना चाहूँगा कि एयर पोल्यूशन जो है एक कचरे से भी फैलते हैं, दूसरी चीज़ जो है व्हीकल्स है, व्हीकल्स से भी ये एयर पोल्यूशन फैलता है। और इंडस्ट्रीज़ हैं, इंडस्ट्रीज़ में भी बहुत तरह के इंडस्ट्रीज़ होते हैं मैडम, जैसे भाई चार तरह के इंडस्ट्रीज़ होते हैं। वाइट कैटेगरी इंडस्ट्रीज़ होता है, ग्रीन कैटेगरी इंडस्ट्रीज़ होता है, ऑरेंज कैटेगरी इंडस्ट्रीज़ होता है और रेड कैटेगरी इंडस्ट्रीज़ होता है। रेड कैटेगरी इंडस्ट्रीज जो होते हैं वो वो ज़्यादा पोल्यूशन फैलाते हैं और उसमें जैसे जो केमिकल है वो ज़्यादा पॉइजनस होते हैं। यदि हम उसको उसमें इफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट नहीं लगाते हैं या तो उसके वजह से ट्रीटमेंट कर कर के हम यदि इफ्लुएंट का डिस्पोजल नहीं करते हैं तो उससे उससे ज़्यादा खतरा है। अब जैसे बिना ट्रीटमेंट किए हम यदि खेतों में फेंक देंगे या जल में प्रवाहित कर देंगे, जलीय जीव जंतु जो है उनको भी हानि पहुंचाएगा और वो सभी मर जाएंगे। या यदि मछलियाँ जो पॉइजनस केमिकल्स खा लेंगी तो वो हम तक पहुंच जाएंगी, तो हमें भी बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। और बहुत सारे लोगों को सोचेंगे कि मतलब एक एक फूड से दूसरे फूड में ट्रांसफ़र हो जाता है। मछलियाँ ये जहरीली जो केमिकल्स है वो खा लेती हैं, फिर वो जहरीली केमिकल जो है हम हम यदि उसको मछली को खाएंगे तो फिर उससे मनुष्य में आ जाएगा, तो उससे हमें काफ़ी बीमारियों का सामना करें करना पड़ सकता है। जैसे कैंसर हो जाता है या हार्ट की बीमारी हो जाती है, बहुत सारे खतरनाक बीमारी हो सकते हैं। तो उसके लिए हम यही कहेंगे कि उसका प्रॉपर डिस्पोजल होना चाहिए वाटर पोल ताकि वाटर पोल्यूशन ना हो। दूसरी एयर पोल्यूशन के लिए भी जहाँ कहीं भी हो, जैसे सॉ मिल वगैरह है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से उसके उसके लाइसेंस मिलते हैं, तो उसमें और जो पोल्यूशन डिपार्टमेंट है, पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी है, उसके माध्यम से तो एयर प्रोटेक्टिंग डिवाइस को हम उसको लगवाते हैं ताकि जो है पोल्यूशन कम फैले। जैसे साउंड साउंड डस्ट है, आपके आरा मिल है, तो वहाँ पे भी यदि एयर प्रोटेक्टिंग डिवाइस नहीं लगाते हैं और साउंड डस्ट जो है वो इन्वायरमेंट में चलेगा तो उसके वजह से वो ज़्यादा पोल्यूशन फैलने का डर है, एयर पोल्यूशन ज़्यादा होगा, तो वो सारी चीज़ें होती है। दूसरी चीज़ मैं ये बताना चाहूँगा कि बायोमेडिकल वेस्ट भी होता है, तो बायोमेडिकल वेस्ट का भी सही डिस्पोजल होना चाहिए। जैसे बहुत सारे बड़े बड़े हॉस्पिटल्स हैं, तो वो हॉस्पिटल से भी बायो वेस्ट बायोमेडिकल वेस्ट निकलते हैं, तो उसका भी सही तरीके से डिस्पोजल होना चाहिए। जैसे पीजीआई है या या और भी बड़े बड़े हॉस्पिटल्स हैं, तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स भी हैं, वहाँ पे सर्जरी होता है, तो उसमें सर्जरी के दौरान ह्यूमन पार्ट्स भी निकालते हैं वो। जैसे प्लास्टर होता है तो प्लास्टर में भी वो उसको प्लास्टर को भी काटते हैं, उससे भी निकलता है, तो वो भी एक एक वेस्ट हो गया, तो उसका भी प्रॉपर डिस्पोजल होना चाहिए। जैसे नीडल यूज करते हैं, सिरिंज यूज करते हैं, तो उसको भी सही तरीके से डिस्पोजल होना चाहिए। अब जैसे बायोमेडिकल वेस्ट के डिस्पोजल के लिए इंसिनरेटर होता है, तो इंसिनरेटर बड़े बड़े जो पीजीआई हैं या चंडीगढ़ में मैं था तो वहाँ पे और बहुत सारे हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पे, तो वो इंसिनरेटर रखे थे। तो इंसिनरेटर जो है वो उसमें नीडल्स है या सिरिंज है या बायोमेडिकल वेस्ट है, उसको वहाँ पे जला देते हैं, तो उससे उनका प्रॉपर डिस्पोजल हो जाता है। तो मैं यही बताना चाहूँगा कि आजकल जो है बहुत सारे गाड़ियाँ हैं जहाँ पे एक गाड़ी से काम चल सकता है, तो वहाँ पे लोग तीन तीन चार चार गाड़ियाँ घरों में रख रहे हैं। जैसे बेटा है तो उसके लिए अलग गाड़ी है, बहू है तो उनके लिए अलग गाड़ी है, तो वो भी वो भी तो पोल्यूशन फैलाते हैं, एयर पोल्यूशन फैलाते हैं। तो हमारी अप्रोच होनी चाहिए कि कि हम ज़्यादा वैसी चीज़ें इस्तेमाल ना करें जिससे कि हमारा पर्यावरण जो है असंतुलित हो जाए, इकोलॉजिकली अनबैलेंस हो जाए। जैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात होती है मैडम, तो डेवलपमेंट हो, हम ऐसा नहीं कहते हैं कि डेवलपमेंट नहीं हो। अभी अभी जो है जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन हो गया है, उसके हिसाब से हमारी आवश्यकता भी बढ़ गई है। तो आवश्यकता के अनुसार ठीक है, हम किसी चीज़ का इस्तेमाल करते हैं तो वो अच्छी चीज़ है, लेकिन कोशिश ये होनी चाहिए कि कोई भी चीज़ का इस्तेमाल हो तो सस्टेनेबल वे में होना चाहिए। जैसे आप देखिए एफ सी ए क्लियरेंस होता है, फॉरेस्ट क्लियरेंस होता है, तो फॉरेस्ट क्लियरेंस में हम लोग रोड का जैसे चौड़ीकरण होता है, वाइडनिंग होता है, तो उसमें दोनों साइड बड़े बड़े पेड़ लगे रहते हैं। तो वो पेड़ों को यदि हम दोनों साइड और हम लोग as a D F O inspection करने के लिए जाते हैं, वहाँ पे देखते हैं कि दोनों तरफ मैच्योर ट्री लगा है, उसकी क्राउन विड्थ बहुत ज़्यादा है। तो क्राउन विड्थ जिसका जिस पेड़ का ज़्यादा होगा मैडम, तो उसमें क्या होगा कि उ, उ, उसी लेवल का वो एयर प्यूरिफिकेशन करेंगे, उसी उसी लेवल का वो पर्यावरण को संतुलित करेंगे, मतलब उसको शुद्ध करेंगे, उससे हमें शुद्ध हवा मिलेगी, वातावरण जो है शुद्ध होगा। तो उस हिसाब से हम वहाँ देखते हैं तो हम लोग डिसाइड करते हैं कि नहीं, एक तरफ का पेड़ बच जाए और एक तरफ का पेड़ कटे तो तो ठीक है। तो उसके लिए हम लोग एक तरफ का पेड़ प्रपोज करते हैं कि नहीं एक तरफ का पेड़ कटे, ठीक है, वाइडनिंग होना है, वो डेवलपमेंट भी ज़रूरी है, तो उसमें हम लोग वो अप्रोच रखते हैं कि दूसरी तरफ का एक तरफ का पेड़ बच जाए। उसी तरह से जैसे कहीं पे वॉच टावर लगाना है, मोबाइल टावर्स आजकल लग रहे हैं, तो उसमें भी कहीं-कहीं पेड़ ज़्यादा कटता है, तो हम लोग कहते हैं कि सिलेक्शन ऐसी होनी चाहिए जहाँ कम से कम पेड़ कटे। ज़्यादा पेड़ कटेंगे तो डिफॉरेस्टेशन ज़्यादा हो जाएगा, तो उससे इकोलॉजिकली अनबैलेंस हो जाएगा। हमारा जो अंडमान निकोबार आइलैंड है, ऐसे भी 86% फॉरेस्ट है, और हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि यहाँ पे ट्री कवर, ट्री कवर जो है ज़्यादा बढ़े। ट्री कवर का मतलब होता है मैडम कि जैसे हमारा जो रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एक होता है, तो रिकॉर्डेड फॉरेस्ट में होता है नोटिफाइड फॉरेस्ट जो हमारे रिकॉर्ड में है, तो वो आता है। ट्री कवर के अंदर हमारा जो आपका जो रेवेन्यू लैंड है, आपके जो प्राइवेट लैंड है, वहाँ जो हम प्लांटेशन करते हैं, और वो प्लांटेशन जो प्राइवेट लैंड हो गया, आपके जो रेवेन्यू लैंड हो गया, और प्लस जो हमारा रिकॉर्डेड फॉरेस्ट है, दोनों को आप जोड़ देंगे तो वो ट्री कवर हो जाता है।
जी। जी।
तो ट्री कवर हमेशा जो रिकॉर्डेड फॉरेस्ट कवर है उससे ज़्यादा होता है। तो हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि हमारा ट्री कवर जो है ज़्यादा हो और हमारी जो प्रदेश में ग्रीनरी है वो, वो बढ़ता रहे, ताकि जो है यहाँ पे हम प्रदूषण रहित रह सकें। जैसे बड़े-बड़े शहर हैं, मुंबई है, आपके दिल्ली हैं, वहाँ पे आए दिन आप देखते हैं कि बहुत ज़्यादा लोग परेशान हैं गर्मी से हैं। तो यहाँ पे उस तरह का ये एयर क्वालिटी इंडेक्स और वाटर क्वालिटी इंडेक्स बहुत अच्छा है। यहाँ पे एसी की ज़रूरत नहीं पड़ती, यहाँ पे ऐसे ही खुले आ, आ, आसमान के नीचे हम रह सकते हैं।
जी।
तो ये बना रहे और इस तरह से ज़्यादा हमें गर्मी महसूस न करें और ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएं, बस हम ये लोगों से रिक्वेस्ट करेंगे।
जी। तो वीरेंद्र जी, आज आप हमारे कार्यक्रम में आए और जो जो पेड़ पौधे की जो उपयोगिता है, जो महत्वता है, इस बारे में हमें समझाया। हमें आशा है कि जो भी दर्शक हमें इस वक्त देख रहे हैं, हमसे जो जुड़े होंगे, उन्होंने बहुत कुछ अच्छा सीखा होगा, पेड़ों की जो उपयोगिता है उसके बारे में उन्होंने समझा होगा और जो हमारी जो युवा पीढ़ी है वो भी ज़रूर इस अभियान से आगे जाकर ज़रूर जुड़ेंगी। तो आज आप हमारे कार्यक्रम में आए, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much madam, thank you.
तो दर्शकों, ये थी वन महोत्सव के विषय पर जानकारी। आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। नमस्कार।